वो इसी दोरान पहली बार एक ऐसा कोई कलेक्टर जवलपूर में आया है कि इसने इस नीमों का संग्यान लिया और नीमों का पालन करने के लिए उसने एक जगरा दिखाया है जगरा पालन करने के लिए उनकी समस्चाओं को देखती हुए उनके हिट में इसी वाकिया ऐसी अधिकारी हर ज़ले में होने चाहिए और इस कारवाई से यह होगा कि आगे जिस तरह का धानली हो रही है इसकूलों में किताब पर्चेसिंग में, डैसिस में, रिकबरी आफीस में उसके उपर चेक होगा संसकार धानी जबलपुर की प्रसिद्धी की यूँ तो अनेकों बज़े हैं यहां नरम्दा कलकल बहती है, इस सहर का पुरातन इतिहास है, यहां अंग्रेजियों की जमानिस है, कैंट है, हाल ही कि दिनों में जो जबलपुर चर्चित हुआ है, वो यहां निजी स्कूलों पर हुई कारवाई को लेकर हुआ है अब तक करीब 49 कलेक्टर रहे हैं और 44 कलेक्टर हैं मेरे साथ दीपक सकसेना जी, तो हम उनसे जानेंगे कैसे उन्हों ने निजी स्कूलों पर कारवाई करके पूरे देश में एक नजीर पेस की है, मिसाल पेस की है, शुरुआत से हम समझेंगे इस्कूल संचालक, निजी स जी, सर्कारी स्कूल में परते थे, मैं तो देखिए, बीसरकारी स्कूल में परता था, और जब अभी इस बात की बात चले की 30 फीस लगती है, तो मेरे पास जो मेरी दस्वी की मार्शीट है, उस 10th के मार्शीट के पीछे, वो इस्कूल वालों ने फीस भी लिख रहा है, त मेरे समय जो मेरी फीस थी, वो दो रूपे दस पे से थी, उसके साब से, किस क्लास की बात परते हैं, यह मैं 10th की बात कर रहा हूं, तो सरकारी स्कूल में पढ़ें उस समय, अभी भी सरकारी स्कूल में बहुत कम फीसे है, प्राइविट स्कूल में वेफसाई करन हुआ है, और हम लोग तो उसी से पढ़ें, सरकारी कॉलेज में पढ़ें और सरकारी स्कूल में पढ़ें, देश वरमसर जवलपुर की कारवाही और आपका इनिशेटिव काफी सरहा जा रहा है, तो हम शुरूआत से यह जाना चाहेंगे, कि सबसे पहले आपके मन में यह इस तरह का करीब साथ लाग बच्चों से 240 करोड रोपे निजी स्कूल संचाल को ने वसूले हैं, इसमें क्राइट चर्च जैंसे नामी स्कूल भी हैं, तो इसे लेके आप सुरूआत से थोड़ा सा बताएए, एक अपरेल को मानी मुक्हमंती जी ने ट्वीट किया था, उसी दिन में हमार पास नहीं थी, प्राइमर फेसी लोगों से बात करके समझ में आया कि शिकायत इसलिए नहीं आ रहे हैं कि स्कूल परबंदन का बच्चों पर दवाब रहता है, उनके केरियर की चिंता रहती है, तो मैंने फिर एक इनिशिटिव लिया, एक अपना परसनल वाटसए क्राइस चल रही थी, जल्दी होने वाली थी, लोगक कह रही थे कि बहुत मह Policy किताबें मिल रहे है, हम दे एक पुस्तक मिला लगाने का निर्डे लिया। पुस्तक मिला लगाने का जैसी निर्डे कि लोगो Państwo पढ़ गजा कि हम लोग गंपीर हो गया है इस वाम ने में। इ किताबों के फर्जी होने की बात जो थी यह में को बड़े आश्चर में डालने वाली बात थी मैंने SDM's की टीम को जो है मोके पे भेजा पच्छी से जादा किताब उन्होंने जब की जिसमें मोर दें 96% किताब में फर्जी थी मैंने और S.P. ने जाके भी मोके पे देखा हमने वेब साइट से उसको मिलान गिया और अचरज हुआ कि इस तरह का पुस्तकों के मामले में खेल चल रहा है इसके बाद जैसे इलेक्शन कंप्लीट हो हमने फीस के इशू को उठाया है फीस में चार-पांच इशू थे कि आपक तो उसकी स्विक्ट ही आपको कलेक्टर से लेना चाहिए जब इस तरह की डॉक्यमेंट्स हमने स्कूल प्रबंदन से मांगना चालू किया तो किसी के पास नहीं थी आर्डिट रिपोर्ट्स कोई पोर्टल पर अपरूर्ड नहीं हुई थी एक का दुक्का ओडिट रिपोर्ट्स थी सर्प्लस की जानकारी उसमें गुहा फिरा के बताई गई थी फिप्टीन परसेट से ज़्यादा कई स्कूलों में सर्प्लस था इसके बावजूद होंने फीस बढ़ा दी थी फीस बढ़ाने की सूशन नहीं दी थी दस प्रतिशत से ज़्यादा है तो कलेक्टर की सुईकत ही नहीं ली थी फुल मिला के पुरा के पुरा गोल माल था जो परपस मुझे समझ में आया सब की एक एक करके जाज कर रहे कि ये इनका जो इंटेंशन है वो अनुछी इतलाफ कमाने का है क्राइम करने का इंटेंशन है कि वह सिंपल प्रोसीज्डा गलती नहीं है कि आपको आईडिया नहीं है क्या है क्या है क्योंकि एक्त को लागउ हुए छे साल से जादे साम्हे हो शुका है सब established school थे ये किताबों के बारे में आप हर साल किताब है कैसे चेंज कर दे रहे हैं, उससी परसेंट फिर आपके तो हमें आइडिया नहीं है, ऐसा के सो सकता है कि आपको आइडिया नहीं हो इत्तिसानों से आप पढ़ा रहे हैं, तो फिर जब हमने इनके एंगल को खांगला चालू किया, हमको फिर कई सारे गुपत हो तोर से चूतर मिले, लोगों ने जानकारियां दी, लोगों ने ये भी बताया कि स्कूल मेंडियम्ट के जो लोग हैं, हर साल बड़ी मौटी रकम चंदे में लेते हैं, कमिशन में लेते हैं, इनके जो प्रोग्राम्स हैं, फॉरें विजिट के दूसे विजिट के, उनको स्पांसर्शिप मिलती है, लग-लग लोगों से, अब इस तरह की चीज़ें मिली तो मुझे लगा कि अब इसमें जाच करने के लिए मुझे किसी स्पेशल एजनसी को लाना पड़ेगा, इसलिए फिर हमने रिपोर्ट तयार करने के लिए, कुछ म उसमें भी पुलिश जो है, अच्छे तरहीके से काम करें। भाग दोगे आप, तो 6,885 का हिसाब नेकले। इस साथ साल हुए, इस साल हमारे पार डाही लाग बच्चे है, यदि आप एवरेज भी आप मान लेते हो, तो एवरेज मानके भी आपके करीब करी 14 लाग बच्चे होंगे, 14 लाग बच्चों में यदि आप 6,800 के दि आप ग 60 ले लिया, वो 6,800 का हमने 60 ले लिया, वो करीब 4,800 आप गोड़ा कर दिया तो वो 240 करूर आगे, यदि आप मैक्सिमम साइट पर जाते हो तो वो 1000 करूर के आसपास पहुच रहा है, जो एवरेज इन 11 इसकूलों का है, उन 11 इसकूलों का एवरेज इदि आप पकड़ते हो तो वो 1000 करूर का पहुचता है, और जितने बदमाश ही इसकूले शायद उतने बाकिस हम नहीं होंगे, इसलिए बहुत मिनिमम के लेवल पर जब हम लोग ले किया है, तो हमारा आकलन यह है कि कम से कम 500 करूर से ज्यादा के 50 वसूल ही जो है, वो तो गर्वर तरीके से वसूल राशी ली गई है, उसी तरीके से वापिस करना है, जिस व्यक्ति के खाते से आया है पैसा, उसी व्यक्ति के खाते में वापिस करना है, हमने इनके रिकॉर्स देखे, रिकॉर्ड में सारे रिकॉर्ड है कि किस व्यक्ति से कप फीस आई है, कितनी आई है, तो यदि एक दफ हमारे पास आ सकते हैं कि भी हमारे पास पैसा नहींको कुछ सामय दी दी जी यह अधिकल हमारे पास भार में पर्कार परावग को हुए चुर्की की कारवाया ह Напр Mission सबसे बड़ा जो है कि आप फीस कब ले सकते हैं जबकि आपकी जो सर्प्लस मनी है वो 15% से कम हो और उसके लिए audit report लगेगी अधिकांच इसकूलों की audit report नहीं है कुछ इसकूलों में audit report है और सर्प्लस मनी जो है 45-45% तक है मनला फीस बढ़ा ही नहीं सकते हैं इसके बावजूद आप बढ़ा रहे हैं फिर फीस की जो मदे हैं आपकी कुछ भी फीस की मदे है एक स्कूल ने रोबोटिक्स के subject को लेकर कक्षा एक से रोबोटिक्स का subject चालू कर दिया तो कक्षा बारा तक जो है उसकी साड़े 5,000 रुपे की फीस ले रहे हैं तो मैं ने पूछा कि कक्षा यह कक्षा तो मैं आप कैसी पढ़ा रह esperar perpetrator की सिक्षा दे रहें आछा कंप्श डे रहे तो कंप्वार की सिक्षा दूर्से लोग 55 रुपे मी दे रहे आप देकल कम्पूटर का नाम बनलके रोगोटिक्स रख दिया और आप उसकी सिख्षा 5000 में देने लग गए कुछ स्कूलों ने जो आई-कार्ड बना लिए आई-कार्ड ऐसे हैं कि बिल्कुल आप देख लिए कि बिल्कुल को जर्वा को उसको रख लो साड़े 4-400 रुपे का आई-कार्ड दे रहे हैं तो ना कि बिल्कुल बच्चे को दे रहे हैं बलकि वो का आई-कार्ड के रहे हैं कि आपके पैरेंट्स को भी लेना है हर साल चेंज करना है साड़े 13-400 रुपे का आई-कार्ड देने लग गए अब वही आई-कार्ड वाला बेखती ही, यूनिफॉर्म पेनके जा रहा है, बसता लेके जा रहा है, लेकिन बस में चलेगा, तो बस के लिए अलग बेज है, तो उसका 3500 रुपे का एक अलग बेज है, अब एक दिन जो है आपका वो नॉन बैग डे है, स्कूल बैग डे है, कई पास्ता खिला देंगे 1500 रुपे का, तो इस तरह का जो कुछ अकर रचागिया, कैसे भी करके पैसा आना चाहिए, अलग अलग तरीके से लोगों से पैसा वसूल किये जाए, ये बड़ा दुर्भाग के मूल है, सर अभी आपने 11 स्कूलों का कारवाई की है, आपक क्या देखिए, मेरे पास जो इनिशनल शिकायत आई थी, 78 स्कूलों की आई थी, और 78 स्कूलों में ही हमने 44 कारवाईया चालू की थी, 11 स्कूलों की जाच हमारी complete हो गई है, इसलिके हम जाच complete हो गई थी, जो आप मेरे से बात कर रहे थे, तो हम चाहिए थे काउंटिंग हो, खत शिकायत आईए उस पर नहीं, हमको दोसकों भी देखना पड़ेगा जिसकी शिकायत नहीं आप आईए, और शिकायत नहीं आईए, शायद वो स्कूल जादा गढ़वड कर रहा है, क्योंकि हो सकता है, बच्चों पे जादा दबाव हो, पैरेंट्स पे जादा दबाव हो, तो अभी हमने ये टेकिया है कि 500 से जादा संख्या वाले जो स्कूल है, शातर संख्या वाले, उन सभी स्कूलों में हम फीस को लेकर तो जाच करेंगे, इसमें हमने एक प्लान बनाया है, कैलेंडर बनाया है, कि जिस स्कूल में सबसे जादा शातर संख्या है, उसको सबसे बेले लेंगे, उस तरीके से जाच करना चालू करेंगे, और सभी में फीस की जाच करेंगे, फीस में दी गढ़वड है तो लोगों से रिक्वेस्ट करेंगे का फीस वापस कर दीए, वापस नहीं करेंगे, तो दूसरे उपाए हैं हमारे पास फिर कारवई करने के। सिक्षा में बढ़ती फीस को लेके एक असमानता का भी दौर देखने को मिलता है, हम देखते हैं कि हर कोई अभी अभी अभाव की चाहता है कि वो अपने बच्चे को अच्छी स्कूल में सिक्षा दे, लेकिन फीस के लगतार बढ़ती इस्ट्रक्चर को लेके ऐसा संबब नह हैं कि कितनी फीस की बड़ती आप कर सकते हैं, 15 प्रितिशत से ज्यादा सर प्लस हैं आप फीस नहीं बढ़ा सकते हैं, उसके अलावा यदि आप 10 प्रितिशत बढ़ाएंगे, maximum 10 प्रितिशत हैं, 10 प्रितिशत से उपर आपको राज्य शास्कार किया, कलेक्टर के नुमती लेना पड़ेगी, तो इस तरीकी से फीस की जो अनाप्शना ब्रद्धी हो रही थी, उस पर सरकार में कंट्रोल किया है, एक्ट लागू किया है, अब उस एक्ट का पालंग ठीक से कराना, यह हमारी जिम्मेदारी है, सर अब मैं आपसे जानना चाहूंगा कि आपकी स्कूल जब हम पढ़ते थे, अब तो सरकारी स्कूलों का बड़ा नाम होता था, उस समय तो प्राइवेट स्कूलों में यह दिखका दुखका प्राइवेट स्कूल होते थे और प्राइवेट स्कूलों में कोई बच्चा जाता था, तो यह माना जाता था कि शैतान बच्चा वरतान काफ़ी हो गया है, आप सरकारी श्कूलं के बच्चे कम पढ़ते हैं और प्रायविट में जाना जाते हैं प्रायविट में बेसिकली उनका इंफ्रा बैटर है कॉलिट रूम जाना अच्छी होंगे, ब्लैक बूर्ड जाना अच्छी होंगे टेबल कुर्सियां अच्छी होंगी और सिक्षा का जो पढ़ाने का जो तरीका जो अभी हमने देखा जिन कितामों के मादम से पढ़ा रहा है जिस तरीके से पढ़ा रहा है वो जरूर विचार नहीं है आपकी आईएस बंदे की सफर भी सर बड़ा रोचक है जो थोड़ा उसके बारे मताईए नहीं मेरे कोई रोचक तो कुछ नहीं है मैं नोकरियां ढूंड रहा था इस नोकरी में आगया आगे चलकर प्रमोशन हो गया तो आईएस बंदे का जैसे आप बैंक में थी आप बैंक में उसके बाद जो है आपका पहला प्रिम्स निकला जो है तो आपको लगा कि मुझे इसी फिल्ड में आगे बढ़ना है उसके बाद का संगर्ज जो है कैसे आपने पढ़ाई की घरवालों का कितना सपोर्ट था दवाव था देखिए मैं मेरी पहली जो नोकरी लगी थी वो बैंक में लगी थी और उस समय यह था कि आपकी यदि बैंक में नोकरी लग गई तो मेरे को UPSC और PST की ऐग्जाम देना चाहिए तो देना चाहिए की पास वोना चालू हो गया था कका हवालों का कभी प्रिश्र रहता नहीं था उनको लग गया था खीन नोकरी लग तो दूसरी भी लेगा कही नगे तो बहुत इसा कोई प्रिश्र नहीं था बहुत आजी गो में पूरा करियर जो है बहुत इस्थिर रहा है जो है आप आपके वेक्टित में भी इस्थिरता जलगती है आप बड़े इस्थिर प्रग्य हैं जो है यह कैंसे आया आपके जीवें मैं ऐसा नहीं है कि आई-एस में प्रमोशन होने के बाद ऐसा हुआ है मैं तो मतलब 2010 में जो है आप देखा होगा और वो अलमोस्त मेरा जो शुरुआती दौर नोकरी का रहा उससे में जरूर थोड़ी सी ज्यादा उरजा रहती है और आप थोड़ी ज्यादा चंचल तरवर् मेरे जो सीनियर लोग हैं मेरे साथ ही लोग हैं उनके साथ जम मैंने सीखा और मुझे मेरे कहले हैं मुझे समझ में आगया कि इस पूरी नोकरी में आपको बहुत दीरच के साथ बहुत साहियम के साथ सभी लोगों के साथ जुड़के दरातल पर रहके काम करना जरूरी है तब आप अच्छा काम कर पाएंगे नहीं तो नहीं कर पाएंगे मैंने आप से बात्चीत के दौरान देखा कि तमाम मीडिया कर्मी आम जन आप से मिलने आ रहे थे इसे आप कैसा महरिज करते हैं मैं इस बात को बड़ा पुश किस पास समझता हूं कि लोग आपके पास मिलने हैं कोई अपक्षा रख रख रहा है और उनकी अपक्षा रख रख रहे हैं आपको कुछ काम दो आए आज की तारिक में इस्तिति यह है कि लोग के पास काम है कोई मिलने नहीं आपके दरवाजे देख रहे हैं तो हम चल्ब सवभागे शाली वोगों से जिनके आपके पास ताइम कमा इस सवभागे को मैं नहीं चाहता कि दूर हो जाना है किसाम पिछली वार आया था आपको यह अप्लीकेशन दे गया था आपको यह पास ता मेरी कोशिश रहती है कि दूरी वार यह कोई व्यक्ति आया तो मेरा हथ पतकार चल्ड़ चल्ड़ा चल्ड़ा जाए ख़लाज से बात करा आप इसकी हजाँ सर आपकी जीवन संगनी मैं किसाम के दूराम कितना सहयोग रहता है तो मेरी वाइक तो मेरा फुरा देखती है बश्यक्ति क्या हूं आप जब आप जब आप ने बात की कि आप झाप करते हो आप साहियों के साहिए तो आप इस्तित्त पर दे लेते हैं तो तो इस बहुत बढ़ा गोल आपकी तर आपकी राञक पैर उभी मेरे से जाधर रहें। तो मेरे पुराी मेरे समझ में बडियाने वे इसोच्छे से कि इस् irدي हर भाइशा है यो समझ लिएशाय को समझ बाइभी उजर मेरे से जाधर बहरें। कई सारे सामκαमलों में कि शुर्चे कों कि मुझें जINO करे ली देती हैं। थिल्ड में आपने आपने सबसे हैं और अलब इनीशल स्टेज्च में सबसे हैं अजरें लिए चप्रमारी काम में आज अपने आपने तो। छोगता है तो फिर आप मिलते हैं, तो एक आपको भी लगता है। मेरे भी बच्चे हैं, मुभी पड़े हैं, प्रैविट स्कून में ही पड़े हैं, उनों दे जब मेरे साथ एक साथ किस तरह का हुआ था, तो मुझे बास्तों में लगता है, जैसे मेरा बिटा मुझे बता था, जब ये बढ़ना हुई इस बाद उसने मुझे बताया कि पाप उनने निगा कि उनको ये पेलना है, जब तक खरीद नहीं लिए तब तक जो देते रहे का आप ये बढ़ना है, मेरी बेटी अभी च्ववी साल की है, उसने मुझे बताया कि वह इपर शिक्स क्लास में जब उती है, तो शिक्स क्लास में जो कॉपी किताम उनको मुझे उनक तो उसको टीचर नहीं लिए क्लास मुझे बाद का लिए, तो मुझे उन दोनों बच्चों की बात है सुनके, ये वाली चीज़े मेरे नॉलिज में पहले कभी देती है, तो मुझे इस बात को लेकर बड़ा को लगा कि आप देजिए कि छोती चोती पर जोग के आप मुझे किताओं का जो कवर है उसके भी कमीशन नहीं चोड़ना चाहते हैं अब बच्चों को आप क्या दे रहे हो कि इतने बड़े हो गए हैं इतने साल गोजर गए हैं तब भी उनके मल में ये वाली बात कही न कही बेठी हो तो उस समय बच्चा किता हट कुला है तो जैसे मैंने पैसे कि बच्चों के चोटी चोटी चीज़े को लेके हम खट करने इसमें सुधार की मुझे लखता है काफी होखशा है एक सर्थ आपके टाइम मैंजमेंट और आपकी स्ट्रेस मेंजमेंट को लेके भी काफी चर्चा उड़ी इन दोनों को कैंसर मैंसर करते हैं देखिए म मैं सामाना दौर में दूसरे लोगों को काम करते देखता हूं मेरी इंगती काम करने की थोड़ी सी तेज है मतलब वो है मतलब कर लेता हूं तो आपास दिसीर में मेरे पास हो जाते है फिर दूसरा क्या है कि कई लोग सोचते है तब तक तक तो मैं टाइब भाई भी कुदी कर दो भी प्रेंज फ्वान चाहिए की कर लेता हुए तो भी मेरा एक पास काम कीवे टाइम लाइन काम कर था हुए च्छी प्रहाईर एक मैम डिन ही कि 21 तारीं जो है विडि़ीक ही चाहिए इसमें काम नहीं भगाता कम को चाहिए ही मैं तुम त्म砂 TV टाइम काम के हैं इसी जगे पर हमारा सेटेशन रूम है, इसी रूम में हम एशी साब दी रूम है, वेवी शुमेह चार बजे पांच बजे के लिए काम की इसी को लेके किया है कि हमारी ताइम लाइन में काम कॉपिछ हो जाए तो कई वार ऐसी स्थिति आती है कि आपको नीट लेना पड़ती ह को बताना पड़ता है कि काम करने में आप लुक्ती मेनत कर सकते हो ऐसा नहीं है कि करनेक्टर जो आफ दस हो रहे हैं वाकी लोग को काम करने लोग ने देखा एक दिन तो जो जो शाइद बाई से तेज तारीक का दिन था मैं सुबह 8-8 में यहां गया था अगले दिन सुबह मुझे लगता है तो मुझे लगता है जब आप दूसा ही है कि जब आप कहां नया करते हो प्लैने जी आपको आट्रमेटर की मिलती जाती है तो वह एक मुझे लगता है टाइम-लाइन की प्रति या प्रतिवत्त हो कि हमें इस समसीमा में काम करना है उसके लिए फिर भले मुझ कुमार शर्मा उनकी लाइफ जर्णी पर फिल्म रनी है तो कि उनका मुझे संगर्स को लेकर देखाए गया है हमेशा से अफसर साही को लेकर वोल्यवर्ट में बनती रही है आपके पास भी इस तरह कोई उफर आएगा नहीं पास इस तरह कोई आपर नहीं है शर्मा बहुत धन्वाद आप सुन रहेते देबर पर क्लेक्टर दीपक सक्सेना को मैं हूं रविकांज दिक्ष्य तो मेरे साथ हैं दस सूद्र की टीवी धन्वाद